बिग बॉस ओटीटी जीतने वाले elvish yadav अब मुसीबत में फंसते दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं यूट्यूबर elvish yadav की, जो आए दिन विवादों में भी रहते हैं और सुर्खियों में भी रहते हैं। आप सबको पता है कि वह ज्यादा फेमस तब हो गए जब उन्होंने बिग बॉस में वाइल्ड कार्ड एंट्री मारी और उसके बाद विनर बन गए। हालाँकि बिग बॉस जीतने के बाद elvish yadav लगातार सुर्खियों में रहे, कुछ गाने भी मिल गए और भी ऑफर आने लग गए, एडवर्टाइजमेंट भी बढ़ गई, तो उसका शायद क्रेज ज्यादा ही चढ़ गया था। लेकिन अब elvish yadav मुसीबत में फंसते दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, F I R दर्ज हुई है elvish yadav के खिलाफ और उनके साथियों के खिलाफ। और बताया जा रहा है कि एक पार्टी चल रही थी, जैसे आपको याद होगा शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को गिरफ्तार किया गया था, तब उन पर भी यही आरोप लगे थे जो अब elvish yadav पर भी लग रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हालाँकि elvish yadav ने सफाई जरूर दी है, लेकिन पुलिस जांच कहां तक बढ़ाती है इस मामले में पांच छह लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है, पुलिस ने उनके नाम भी दिए हैं और वहां से कुछ ऐसी चीजें बरामद भी की है जो शायद elvish yadav के लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। और अब सोशल मीडिया पर जिस तरह से लगातार न्यूज चल रही है, मीडिया में भी न्यूज आई तो elvish yadav भी सफाई देने के लिए सामने आए हैं। हालाँकि बात हो रही है कि शायद elvish yadav को गिरफ्तार भी कर सकती है पुलिस इस मामले में पूछताछ करने के लिए भी। दोस्तों आपको बता दें कि elvish yadav ने इस F I R के बाद कुछ कहा है। elvish yadav ने सोशल मीडिया पर शेयर किए गए वीडियो में कहा, मैं सुबह उठा, मैंने देखा कि मेरे खिलाफ खबरें फैल रही है कि elvish yadav नशीले पदार्थों के साथ पकड़े गए हैं। मेरे खिलाफ जो खबरें फैल रही है ये सारे आरोप फर्जी है, बेबुनियाद है, इनमें एक फीसदी भी सच्चाई नहीं है। elvish yadav ने आगे कहा, यूपी पुलिस के साथ मैं पूरा सहयोग करने के लिए तैयार हूं। मैं यूपी पुलिस प्रशासन और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अपील करूंगा कि अगर इसमें मैं पॉइंट वन परसेंट भी शामिल मिलूं तो मैं सारी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूं। मीडिया से यह गुजारिश है कि जब तक ठोस सबूत न मिल जाए तब तक मेरा नाम खराब ना करे। जितने भी इल्जाम लगे हैं इनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है। वो बोले, इन आरोपों से सौ मील तक भी मेरा कोई लेना देना नहीं है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, आपको बता दें कि elvish yadav पर F I R वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत दर्ज की गई है। F I R Bhajpa सांसद मेनका गांधी की पीएफ ऑर्गेनाइजेशन इसकी शिकायत पर दर्ज की गई है। अब आपको बता दें कि इस Rave Party में सांप मुहैया करवाने के आरोप में elvish yadav पर F.I.R. दर्ज की गई है और कहा कि इसमें elvish yadav विदेशी लड़कियां भी लेकर आते थे, ऐसे आरोप लग रहे हैं। अब देखना होगा कि आखिरकार इसमें सच्चाई कितनी है, लेकिन कहीं ना कहीं elvish yadav की मुसीबत बढ़ सकती है अगर उनके खिलाफ कोई सबूत मिलता है। हालांकि elvish yadav के नाम आने के बाद elvish yadav ने सफाई जरूर दी है और सोशल मीडिया पर वो भी अपनी तरफ से बार-बार अपील भी कर रहे लोगों से और खासकर मीडिया चैनल से कि तब तक कोई सबूत ना मिले, कम से कम तब तक तो मुझ पर ऐसे आरोप ना लगाएं और मुझे बदनाम करने की कोशिश ना करें, ऐसा elvish yadav का कहना है। लेकिन कहीं ना कहीं social media user elvish yadav पर भड़क भी रही है कि पैसा आ गया तो अब देखिए कैसे कैसे दो नंबर के काम करने लग गया elvish yadav. ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो elvish yadav के समर्थन में भी है और खिलाफ भी है, और यही कारण है कि सोशल मीडिया बटा हुआ है, क्योंकि मीडिया तो न्यूज दिखा रहा है कि elvish yadav पर F.I.R. हो गई और वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर elvish yadav के फैंस भी है और elvish yadav के विरोधी भी है, क्योंकि दोनों तरह के ही लोग हैं और उन पर एक्टिव भी रहते, नजर भी रखते हैं कि कोई न्यूज आएगी तो elvish yadav के फैंस उनका बचाव करते दिखाई देंगे, तो elvish yadav के विरोधी उनके खिलाफ सबूत जुटाने में लग जाएंगे और दिखाएंगे कि ये देखिए ये ये चीजें हैं और यहाँ पर ये पकड़ा गया। अलग-अलग जो भी न्यूज चैनल्स है सबकी पोस्टें, न्यूज लिंक वगैरह सब कुछ शेयर किया जा रहा है elvish yadav के विरोधियों द्वारा, और elvish yadav के फैंस उनका बचाव करते भी दिखाई दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों अभी तक F.I.R. के मामले में मेनका गांधी की संस्था की ओर से कहा गया कि हमें सूचना मिली थी कि elvish yadav नाम का एक यूट्यूबर स्नेक वेनम और जिंदा सांपों के साथ नोएडा एनसीआर के फार्म हाउस में अपने गिरोह के दूसरे सदस्यों यूट्यूबर के साथ वीडियो शूट करवाते हैं और Rave Party कराते हैं। इस पार्टी में विदेशी लड़कियों को बुलाकर स्नेक वेनम और नशीले पदार्थों का सेवन होता है। आपको बता दें दोस्तों, Rave Party होती क्या है। Rave Party ऐसी होती है, मान के चलो कि जो अमीर शहजादे होते हैं, अमीर घरों के लड़के होते हैं, लड़कियां होती है, जो भी होते हैं, वो अपना एंजॉयमेंट करते हैं। लेकिन जो उस Rave Party को संयोजक होते हैं, जो उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, वो इस चीज का ध्यान रखते हैं कि प्राइवेसी का, खासकर कि यह चीजें बाहर ना जाए। और वो लोग ऐसे होते हैं कि सब कुछ एंजॉय करना चाहते हैं, जो अमीर घरों से होते हैं खासकर वही जाते हैं ऐसी पार्टियों में, क्योंकि सबको अंदर जाने की इजाजत भी नहीं होती। तो उनको ये हो जाता है कि प्राइवेसी रहती है, कुछ भी खाए पिए, जो मर्जी करे, जो उनको करना होता है, जो मतलब करना चाहते हैं वो सब कर सकते हैं, और जगह तक का पता नहीं चलने देते और लोगों को कि कहाँ पर क्या हो रहा है। और यही शायद उस Rave Party का हिस्सा है और इसीलिए elvish yadav पर F.I.R. दर्ज हुई है। और सबसे बड़ी बात कि elvish yadav और उनके साथियों पर आरोप लगा है कि वो विदेशों से लड़कियाँ बुलाते थे, मंगवाते थे मतलब कि, और महँगे महँगे नशे और तो और सांपों का जहर तक मंगवाते थे, ऐसा आरोप लग रहा है अभी। और बताया जा रहा है कि वहाँ पर ज़िंदा नौ सांप भी पकड़े गए हैं, जो Rave Party की जगह है, और उस पर 20 एम एल जहर भी मिला है सांपों का। और बताया जा रहा है कि उनके ज़रिए लोग नशा करते हैं ऐसा, और विदेशी लड़कियों का भी आरोप लगा है। और शायद अगर कहीं ना कहीं इसमें से कुछ भी सच्चाई निकलती या थोड़ा सा भी अगर elvish yadav के खिलाफ सबूत मिलते तो शायद पुलिस उनको भी गिरफ़्तार कर सकती है, क्योंकि अन्य लोगों को भी पुलिस ने गिरफ़्तार किया है। हालाँकि elvish yadav ने सफ़ाई ज़रूर दी है कि मेरा इसका मीलों तक कोई लेना देना नहीं है और मैं यूपी पुलिस का भी पूरा सहयोग करूँगा, यूपी प्रशासन का। अगर ऐसा कुछ भी हुआ तो मैं पूरी ज़िम्मेदारी भी लूँगा। हालाँकि अब देखना होगा कि आगे क्या होता है, लेकिन मेनका गांधी ने एक निजी चैनल से बात करते हुए कहा, ये एक ट्रैप हमने बिछाया था, 11 पाइथन और कोबरा मौके से मिले हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कोबरा तक वहाँ से मिले हैं। पाँच लोग थे, ये Rave Party आयोजित करता था। इन पार्टियों में ये जहर निकाल कर बेचते थे। जो लोग ये जहर लेते हैं वो उनका नुकसान करता है। मेनका गांधी ने कहा कि अगर मीडिया ज़ोर लगाएगी तो इस पर रोक लगेगी। वो कहती कि Rave Party रुके या ना रुके, ये मेरा काम नहीं है। मेरा काम है कि जो लोग जंगल से सांप लाते हैं, उनका जहर निकालते हैं और वो मर जाते हैं, ऐसे लोगों को पकड़ना चाहिए। ऐसे लोगों को सात साल की सजा है। पुलिस को ऐसे लोगों को पकड़ना चाहिए। हमारी टीम ने ही यूट्यूबर हमारी टीम ने ही यूट्यूब पर इसको देखा। मेरी संस्था के लोगों ने ट्रैप लगाया। elvish yadav से पूछा कि हम पार्टी लगा रहे हैं। elvish yadav ने लोगों से मिलवाया और बताया कि मैं पार्टी में सप्लाई करता हूँ। तो आप समझ सकते दोस्तों, अब elvish yadav सवालों के घेरे में भी है और अगर ऐसा कुछ मिलता है तो अब जो elvish yadav की तूती बोल रही थी सोशल मीडिया पर मीडिया पर, जहाँ कहीं भी जाते थे, फ़ैन फॉलोइंग काफी अच्छी थी, पहले से ही अच्छी थी, जैसे यूट्यूब पर वीडियो वगैरह बनाते थे और बिग बॉस वगैरह जीतने के बाद और हो गई। और उसके बाद उनका जो हिंदुत्व वाला था मुद्दा, उसको लेकर भी काफी ज्यादा लोग उनके समर्थन में थे, मतलब कि कट्टर समर्थक है उनके, क्योंकि जिस तरह से अब इतने फेमस हो गए उसके बावजूद भी उन्होंने बयान भी दिया था, आपको याद होगा कि मैं पक्का सनातनी हूँ और किसी भी चीज के लिए अपने धर्म को नहीं छोड़ सकता। आपको याद होगा उर्वशी रौतेला के साथ एक सॉन्ग आया था उनका, जिसके बाद वो काफी विवादों में आ गए थे और उन्हीं के फैंस उन पर भड़क गए थे। जिस तरह से कुछ मुस्लिमों का सलाम करना होता है, ऐसा कुछ था उसमें गाने में। हालांकि बाद में वो सीन elvish yadav ने हटवा दिए थे और elvish yadav की टीम की तरफ से कहा गया कि वो ऐसे जल्दबाजी में या जो डायरेक्टर ने कहा इसीलिए कर दिया। हालांकि बाद में वो सीन हट गए थे, लेकिन elvish yadav के फैंस थे जो, वो elvish yadav पर ही भड़क गए थे कि आखिरकार हमने इसको इतना ऊपर चढ़ाया है, इसको इतना सपोर्ट किया है कि यह हिंदू है, कट्टरवादी है इसीलिए। लेकिन उसके बावजूद भी elvish yadav ने गाने में ऐसा कुछ दिखा दिया तो elvish yadav के फैंस नाराज हो गए थे, जिनको खुश करने के लिए elvish yadav ने उस गाने से वो सीन हटा दिए थे, वो लाइनें हटवा दी थी। तो अब दोस्तों elvish yadav के खिलाफ अगर सबूत मिलते हैं तो यह elvish yadav के लिए शायद उनकी जिंदगी की सबसे बुरी बुरी खबर होगी। अगर वह जेल चले जाते हैं तो एक तरह से धब्बा लग जाता है। वो वैसे तो लग ही गया, मीडिया ट्रायल हो रहा है तो, क्योंकि मीडिया का भी अपने देश में यही है कि कुछ सबूत मिले ना मिले, ये तो एक तरह से बन ही गया कि उसके खिलाफ कुछ भी सबूत ना हो, लेकिन उसके बावजूद भी उसके खिलाफ खबरें जरूर चलेंगी और अगर उसके खिलाफ कुछ मिलता है तो पुलिस एक्शन भी जरूर लेगी। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या वास्तव में elvish yadav इसमें शामिल होंगे? जो Rave Party वगैरह होती है उन पर आरोप लगाया गया कि वही कराते हैं, विदेशी लड़कियों को भी वही बुलाते हैं, मंगवाते हैं और सांप वगैरह भी वही मंगवाते हैं, जहर वगैरह निकाला जाता है सांपों का और उससे मतलब कि थोड़ा महंगे वाला ज्यादा नशा किया जाता है, ऐसा आरोप लग रहा है। हालांकि पांच छह लोगों को गिरफ्तार भी किया गया मौके से, सांप वगैरह, एक कोबरा वगैरह, एक अजगर भी बताया जा रहा है, वो भी वहां से लिए है। अब देखना होगा कि आखिरकार होगा क्या, क्योंकि मेनका गांधी की जो संस्था है उसी ने इसके ऊपर काम किया, स्टिंग ऑपरेशन वगैरह किए हैं, तब जाकर यह Rave Party पर छापा पड़ा है और शायद अब elvish yadav की मुश्किलें बढ़ सकती है। हालांकि elvish yadav के फैंस अभी भी यकीन नहीं कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं elvish yadav के विरोधी जरूर इस बात को दोहरा रहे हैं कि elvish yadav पकड़ा गया है। हालांकि अभी तक इन खबरों की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन elvish yadav अभी गिरफ्तार नहीं हुआ, क्योंकि सोशल मीडिया पर कुछ देर पहले ही उन्होंने वीडियो शेयर करते हुए कहा कि ये देखिए कोई लड़की के साथ है वो और सांप हाथ में उसके, कह रहा कि ये देखिए पुरानी वीडियो अब शेयर की जा रही है और यह आरोप लगाए जा रहे हैं मुझ पर, मेरा इन सब चीजों से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या elvish yadav शामिल होंगे, क्या elvish yadav की गिरफ्तारी होगी, क्या elvish yadav जेल में जा सकते हैं या फिर उनको बदनाम करने की साजिश है? आप क्या कहते हैं इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए Sach Ki Aawaz.